वार जो है बैटल ऑफ वेनी ओके ये लड़ी गई थी Chola king Karikala and Pandya and Chera king के बीच में और ये जीती गई थी वार चोला किंग के द्वारा ओके तो सेकंड है battle of Koppam Chalukya king Someshwara first and Chola king Rajadhiraja Raja and Rajendra Chola second के बीच में ये लड़ाई जो थी लड़ी गई थी और चोला किंग ने इसे जीत लिया था ओके बैटल ऑफ मस्की जो है ये Chalukya empire and Jayasimha second के बीच ये लड़ी गई थी और चालुक्य अंपायर ने ये जो बैटल ऑफ मस्की जो थी ये जीती थी ओके तो अगर बात करें हम कलिंगा वार के बारे में तो मौर्य किंग अशोक एंड कलिंगा के बीच में ये लड़ाई लड़ी गई थी और मौर्यंस किंग ने ये जो अशोका जो थे इसने ये वार जो थी ये जीती थी। ओके फ्रेंड्स,
तो बैटल ऑफ तराइन जो पहली जो थी वो 1191 में लड़ी गई थी और ये सुल्तान महमूद गोरी एंड पृथ्वीराज चौहान के बीच में लड़ी गई थी और पृथ्वीराज चौहान जो था ये बैटल जीत चुका था, ठीक है। सेकंड बैटल ऑफ तराइन 1192 सुल्तान महमूद गोरी एंड पृथ्वीराज चौहान के बीच में लड़ी गई और महमूद गोरी ने ये बैटल जो थी वो जीती थी, ठीक है। And third battle of Tarain जो थी 1215 में ये लड़ी गई थी, शमसुद्दीन इल्तुतमिश एंड यालदोज के बीच में ये लड़ी गई थी और शमसुद्दीन इल्तुतमिश जो था ये बैटल जीता था, ठीक है। ये थी हमारी थ्री battles, ठीक है, जो बैटल ऑफ तराइन जो थी ये तीनों ही बहुत ही इंपॉर्टेंट बैटल हैं जो एग्ज़ाम में अक्सर पूछी जाती हैं।
तो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत जो लड़ी गई 21 अप्रैल 1526 में इब्राहिम लोदी एंड बाबर के बीच में ये लड़ी गई थी और बाबर जो था ये लड़ाई जीत चुका था। Okay, second battle of Panipat जो लड़ी गई 5 नवंबर 1556 में forces of Hemu chief minister of Adil Shah Suri and Akbar के बीच में लड़ी गई। अकबर जो था उसने ये लड़ाई जीती थी। ओके, और बात करें थर्ड बैटल ऑफ पानीपत की, ये 14 जैन 1761 में लड़ी गई थी। Maratha empire and king of Afghanistan Ahmad Shah Abdali के बीच में ये लड़ी गई थी और अफ़गान जो थे उन्होंने ये लड़ाई जीती थी। ओके फ्रेंड्स, तो ये थे हमारे पानीपत में लड़ी गई battles. ये तीन battles ये एग्ज़ाम में पूछी भी जाती हैं। ओके, घाघरा की बैटल ऑफ खानवा जो थी 1527 में बाबर एंड राणा सांगा के बीच में लड़ी गई थी। राणा सांगा को राणा संग्राम संग्राम सिंह भी कहते थे और बाबर ने राणा सांगा को इस बैटल में हरा दिया था। Okay friends, and battle of Ghaghara की बात करें 1529 में ये लड़ी गई थी बाबर एंड सुल्तान महमूद लोदी के बीच में और बाबर ने सुल्तान महमूद लोदी को इस बैटल में हरा दिया था।
Battle of Plassey twenty third June 1757 को लड़ी गई। Siraj ud Daulah with French and British East India Company के बीच में लड़ी गई ये बैटल और इसको ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जीती थी। Okay and battle of Buxar की बात करें 22 अक्टूबर 1764 में लड़ी गई। East India Company and alliance of Mir Qasim Shah Alam and Shujauddaula इनके बीच में ये battles ऑफ़ बक्सर लड़ी गई। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ये बैटल जीत गई। Okay and battle of Goa की बात करें 1638 एंड 39 में ये बैटल लड़ी गई पुर्तगीज़ और डच के द्वारा। एंड जो पुर्तगीज़ जो थे, ये बैटल जीत गए थे। फ़र्स्ट एंग्लो मराठा वार 1775 से 1782 तक चली और जो लड़ी गई British East India Company and Maratha Empire के बीच में। और जो मराठास जो थे, उन्होंने ये लड़ाई जो थी वो जीती थी। सेकंड एंग्लो मराठा वार की बात करें 1803 से 1805 तक चली। East India Company and Maratha Empire के बीच में ये लड़ाई हुई। और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी, वो ये लड़ाई जीती थी। और थर्ड एंग्लो मराठा वार की बात करें 1817 से 1818 तक चली। East India Company and Maratha Empire के बीच में ये जो वार हुई और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी, ये वार को जीत गई थी।
तो फ़र्स्ट कर्नाटिक वार जो थी वो 1744 से 48 तक लड़ी गई इंग्लिश एंड फ्रेंच के बीच में। एंड सेकंड कर्नाटिक वार जो थी ये 1748 से 54 तक लड़ी गई। एंड थर्ड कर्नाटिक वार जो थी ये 1756 से 1763 तक लड़ी गई। ओके।
तो फ्रेंड्स, बात करते हैं battles ऑफ़ मैसूर के बारे में। तो फोर battles लड़ी गई। फ़र्स्ट बैटल फ़र्स्ट बैटल, ठीक है, second, third and fourth battle, चार battles लड़ी गई थी Mysore and East India Company के बीच में। जो फ़र्स्ट एंग्लो मैसूर वार जो थी ये 1734 से 1766 तक लड़ी गई। सेकंड एंग्लो मैसूर वार जो थी ये 1780 से 1784 तक लड़ी गई। थर्ड एंग्लो मैसूर वार जो थी ये 1790 से 92 तक लड़ी गई। And fourth Anglo Mysore war जो थी वो 1799 में लड़ी गई। तो फ़र्स्ट अफगान वार जो थी 1838 से 1842 तक लड़ी गई और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और अफगान के बीच में ये लड़ी गई थी और अफगान ने ये वार जीती थी। सेकंड एंग्लो अफगान वार 1878 से 1880 तक लड़ी गई तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने इसको जीता।
थर्ड एंग्लो अफगान वार की बात करें अगर 1919 में ये लड़ी गई और अफगान ने ये वार को जीती थी। Next first Anglo Sikh war जो था 1845 से 46 तक लड़ी गई Sikh Empire and British East India Company के बीच में और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने ये वार जो जीती थी। And second Anglo Sikh war जो थी वो 1848 से 1849 तक लड़ी गई Sikh Empire and British East India Company के बीच में और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने ये लड़ाई जीती थी। ओके, ये दोनों लड़ाई जो थी ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने जीती और जो सिख जो थे इस लड़ाई में हार गए थे। तो फर्स्ट वर्ल्ड वार 1914 से 1918 तक चला और किस किस के बीच में ये वार हुई? ये अलायंस जो थे ये Britain, France, Russia, Italy in country का अलायंस और यूएसए भी इनके साथ था और ये अगेंस्ट थे Germany, Austria, Hungary, Ottoman Empire and Bulgaria. ठीक है, ये अलायंस और Germany, Austria, Hungary, Ottoman Empire and Bulgaria के बीच में ये लड़ाई हुई और जो अलायंस ये जीत गई। ठीक है, ब्रिटेन, फ्रांस, रशिया, इटली का जो अलायंस था ये बार वो जीत गया था। ओके, सेकेंड वर्ल्ड वार की अगर हम बात करें 1939 से 1945 तक जब सेकेंड वर्ल्ड वार चली, जर्मनी, इटली एंड जापान, ठीक है, और अगेंस्ट में कौन थे? ये अलायंस जो था, कितनी कंट्री का अलायंस था ये? Britain, France, Austria, Canada, New Zealand, India, Soviet Union, China and USA. ठीक है, और जो, जो इतनी कंट्री का जो अलायंस जो था इन्होंने ये बार जीती थी। ठीक है, तो Germany, Germany, Italy and Japan जो थे ये हार चुके थे सेकंड वर्ल्ड वार में। ठीक है,
कलिंगा वार की बात करें 261 बीसी में ये लड़ी गई थी अशोका एंड राजा अनंत पद्मावत के बीच में, और जो अशोका जो था उसने बैटल ऑफ ये कलिंगा वार जो थी ये जीती थी। बैटल ऑफ हैदराबाद की अगर बात करें 326 बीसी में ये लड़ी गई अलेक्जेंडर एंड पोरस के बीच में। इसमें अलेक्जेंडर जो था ये इसने पोरस को डिफीट कर दिया था इस बैटल में। बैटल ऑफ चंदावर की अगर हम बात करें 1194 एडी में ये लड़ी गई महमूद गोरी और जयचंद के बीच में, और गोरी जो था उसने जयचंद को हरा दिया था इस बैटल में। और बैटल ऑफ चंदेरी की अगर हम बात करें 1528 एडी में ये लड़ी गई बाबर एंड मेदिनी राव में ये लड़ी गई थी बैटल, बैटल और बाबर ने मेदिनी राव को इस बैटल में हरा दिया था।
क्या है, सबसे पहले बात करें बैटल ऑफ चौसा की, 1539 में शेरशाह सूरी एंड हुमायूं के बीच में ये बैटल लड़ी गई और शेरशाह सूरी ने हुमायूं को डिफीट कर दिया और सूरी डायनेस्टी जो थी वो एस्टेब्लिश कर दी भारत में। Okay, and battle of Kannauj की बात करें 1540 में लड़ी गई शेरशाह सूरी एंड हुमायूं के बीच में और शेरशाह सूरी ने डिफीट कर दिया हुमायूं को। ओके, बैटल ऑफ तालीकोटा की बात करें अगर 1565 में ये लड़ी गई, ठीक है, डेक्कन सल्तनत एंड विजयनगर एम्पायर के बीच में ये लड़ी गई थी और जो डेक्कन सुल्तनत जो थी उसने डिफीट कर दिया था विजयनगर एम्पायर को। Okay, battle battle of Samugarh की अगर बात करें हम 1569 में ये बैटल लड़ेगी Aurangzeb and imperial forces led by Dara, और जो औरंगज़ेब जो था इसने ये बैटल जीती थी। ओके फ्रेंड्स, फर्स्ट कश्मीर वार अगर देखें 1947 में लड़ी गई तो इसमें सीज़ फायर एग्रीमेंट हुआ। ओके, इंडियन पाकिस्तान वार 1965 की अगर बात करें तो इसमें ताशकंद डिक्लेरेशन की गई थी। एंड इंडियन पाकिस्तान वार 1971 की बात करें तो इंडिया ने ये वार जीती थी। एंड इंडियन पाकिस्तान 99 की बात करें अगर हम तो इंडिया ने रिगेन कर दी थी पोजीशन करगिल में, ठीक है।